एक पुर्य विधायक और एक मुझूदा विधायक जब दोनों ही एक ही कारेक्रम में पहुच गए तो दोनों में माइक पर बोलने को लेकर जबर्दस्त बहस शुरू हो गई दरहसल स्मालखा में विपार्य की मिटिंग हो रही थी कारेक्रम में पुर्य विधायक भरस सिंग चोकर और मुझूदा कॉंग्रेसी विधायक धरन सिंग चोकर पहुचे थी जहां माईक पर बोलने को लेकर दोनों के बीच बहस बाजी भी देखने को मिली आपको बता दे कि माईक पर पुरुविधायक भरण सिंग चोक कर बोलना चाहते थी लेकिन उनसे पहले आयुजन करताओं ने माईक विधायक धरम सिंग चोक कर के हाथ में दे दिया जिसके बाद काफी देख तक बहस बाजी जारी रही और पुरुविधायक बैठक से बीना बोल ही निकल गए हाला कि विधायक धरम सिंग छोकर उन्हीं बार-बार कहते रहे कि आपका मैं सम्मान करता हूँ आप बैठ जाएए और आपको भी बोलने का मोका दिया जाएगा लेकिन पुरुविधायक सभी से हाथ जोड कर वहां से निकल गए हाला कि कुछ लोगों का कहना था कि वे पार्यों की मिटिंग है इसमें राजनीती ना की जाए वहें विधायक धरम सिंग छोकर ने वे पारी को संबोधित करते हुए कहा कि घटना को लेकर वो काफी दुखी ही और सभी दुकानदारों को शहर में मजूद लोगों की एक कमेटी बनानी चाहिए ताकि कोई भी मुसीबत आने पर सब वे पारी इकठा हो सके वहीं उन्होंने दुकानदारों को लाइसेंसी आमस दिलाने के बारे में कहा है जो भी वेपारी लाइसेंस से आम्स लेना चाहता है वह उनसे मिले ताकि उसको लेकर वह उच अधिकारों से बात चीत कर सके साथी विधायक ने रेलवे रोड पर बंद पड़ी लाइटों को जल्द ही ठीक करवाना देलवी स्टेशन के पास पार्क को जल्द बनवाने वसमालखा में स्वागत गेट बनवाने के ले भी कहा वही शहर में लगातार पुलिस द्वारा चलान काटने के बारे में विधायक ने कहा कि पुराने बस अड़े से लेकर श्टेशन तक वहनों के चलान ना काटे जाए इसके लिए पुलिस पिशासन से बात करेंगे वही स्मोकी पत, सत्य प्रकाश गर्द, सिनेह गर्द, सुभाश धिमान के अलावा कई लोग मोजूद रहें वह इस पानी पत के लिए समालखा से राकेश परमा की रिपोर्ट कि अलाव प्रद, वही बात काटा ना काटे बाहें इस पानी पत पत के लिए एुछ प्रोट Yes, fight is the right choice for you एसम कूलर हर 30 पासां तो प्रतिशत कोपर मॉंडर में एसम कूलर कूलिंग में नमब वालाजी लाक्रोनिक निया वैरर बैंक टिटी रोल पानिपार्पक। 981 22 145